नमस्कार, मैं हूं शेफ निखिल और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है Rasm-e-Rasoi में। हर सोमवार से गुरुवार तक आप और हम बनाते हैं कुछ मजेदार रेसिपीज। और recipe से मुझे याद आया, कॉलेज के दिनों में हम अक्सर कैंटीन में बैठा करते थे, तो सारे दोस्त जहां बातें करते थे लड़कियों की, मैं वहां बातें करता था रेसिपीज की, तो बहुत मजाक उड़ता था मेरा। अब कुछ ही दिनों पहले उनमें से एक दोस्त मेरे घर आया और कहा कि भाई मुझे एक एग्जॉटिक डिश सिखा दे। मैंने कहा क्यों? तो कहता मेरी मैरिज एनिवर्सरी है और बीवी को एक सरप्राइज देना है। तो मैंने मन ही मन कहा कि अच्छा बच्चू, पहले तो मेरा मजाक उड़ाता था और अब मुझे से डिश ले रहा है। तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, मेरे अंदर का एक दयालु दोस्त जाग उठा और मैंने उसे ये डिश सिखा दी। तो यही recipe मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा, जो है green vegetable stuffed fish wrapped in banana leaf. तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। इसके लिए हमें चाहिए मैकरल, जो मछली हम यहाँ यूज करेंगे। हमारे पास है उबला हुआ हरा मटर, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जीरा, सफ़ेद मिर्च पाउडर, जीरे का पाउडर, नींबू, पालक, नमक। अब पालक को भी हमने पहले से थोड़ा उबाल रखा है, ब्लांच कर रखा है जैसे हम कहते हैं, गर्म पानी से निकाल के ठंडे पानी में डाल रखा है ताकि उसका रंग एकदम हरा रहे। हमें यहाँ पे चाहिए banana leaf, क्योंकि बाद में हम उसको उससे रैप करेंगे, और धागा जिससे हम बांधेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहले जो हम ग्रीन वेजिटेबल की Stuffing देंगे, हरी सब्जियों की Stuffing, वो बना लेते हैं। उसके लिए हमें चाहिए वेजिटेबल ऑयल, एक चम्मच। तेल गर्म हो चुका है, अब डालते हैं इसमें ज़ीरा, आधा चम्मच। देखिए जैसे जैसे ज़ीरा क्रैकल होने लगेगा, अब हम इसमें डालेंगे उबले हुए मटर जो हमने यहाँ रखे हैं, चार चम्मच। और गैस थोड़ी धीरे कर देंगे क्योंकि नहीं तो ज़ीरा जल जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे पालक, यह करीब सौ ग्राम पालक जिसको हमने ब्लांच करके रखा है पहले से ही। तो चलिए अब हम डालते हैं इसमें धनिया, दो बड़े चम्मच। सिर्फ हम हरी सब्जियां इसमें यूज कर रहे हैं और हम यूज कर रहे हैं मछली, जो कि प्रोटीन का सबसे बड़ा सोर्स होती है। तो चलिए इसको ज़्यादा हम अब पकाएंगे नहीं क्योंकि उसके बाद ये काली पड़नी शुरू हो जाएगी। गैस बंद कर देते हैं और इसको निकालते हैं एक बोल में, थोड़ा ठंडा कर लेंगे। अब बारी है मछली की। तो हमने पहले से ही यहाँ साफ की हुई मैकरल रखी हुई है, जिसकी हमने हड्डियाँ निकाल दी थी और सारी गंदगी अच्छी तरह हमने धो दी है। अब इसको हम मैरिनेट करेंगे जैसे हम हमेशा करते हैं मछली को।
फ्रेश नींबू के रस से और नमक से। बहुत ही सॉफ्ट होती है ये मैकरल जो मच्छी है, इसलिए इसको ज़्यादा रब ना करें, जितनी भी स्किन है वो बाहर आ जाएगी। अंदर तक इसमें लगाएंगे। वैसे आप जानना ज़रूर चाहते होंगे कि मेरे उस दोस्त का हुआ क्या जिसने एग्जॉटिक डिश बनाई थी, तो वो उसके बाद मुझसे और भी नाराज़ हो गया। इसलिए नहीं क्योंकि उसकी वाइफ को पसंद नहीं आई, इसलिए कि उसकी वाइफ को इतनी पसंद आई कि उसने मुझे फ़ोन कर दिया कि वाह आपने क्या recipe बताई है, और उसके बाद से उसका गुस्सा और भी चढ़ गया। तो देखिए banana leaf है, हमने इस साइज़ का काटा हुआ है जितना मैकरल का सर निकल जाए और पूंछ निकल जाए, क्योंकि थोड़ा दिखने में भी अच्छा लगना चाहिए। तो अब हम इसको रैप कर देंगे, सफ़ेद धागे से बांध देंगे टाइटली, क्योंकि इसके अंदर की जो Stuffing है वो बाहर नहीं निकलनी चाहिए। ये रही। तो देखिए हमने पहले से ही यहाँ पे दो और मछलियाँ यहाँ बांध रखी हैं, तो देर किस बात की है, चलिए पकाते हैं मछली। तो एक नॉन स्टिक पैन में डालेंगे ऑयल। चलिए तेल हो चुका है गरम, अब इसमें डाल देते हैं मछली और इसको थोड़ा धीमी आंच पे करके ढक देते हैं ताकि इसकी जो हीट है वो एस्केप ना कर पाए और ये ऊपर से भी पक जाए, क्योंकि अगर हम ऐसे पकाएंगे ऐसे बिना ढके तो ये नीचे से तो पक जाएगी लेकिन ऊपर से नहीं पकेगी। हम इसे थोड़ी देर में पलटेंगे, लेकिन तब तक इसको इसी में पकने दीजिए। तो चलिए पाँच से सात मिनट हो गए हैं इसे गैस पे, देखते हैं अब इसे। हम्म बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है फ्रेश फिश की, साथ में हरी सब्जियों की। तो चलिए सर्व करते हैं इस मछली को।
सर्व की हमने मछली पुदीने की चटनी के साथ, तो हमने एक और हरी सब्जी का इस्तेमाल कर लिया। तैयार है हमारी green vegetable stuffed mackerel wrapped with banana leaf. Green vegetable stuffed fish बनाने के लिए आपको चाहिए तेल दो चम्मच, मैकरल फिश तीन, उबले हुए मटर चार चम्मच, हरा धनिया दो बड़े चम्मच, जीरा आधा चम्मच, पालक सौ ग्राम, नींबू एक, नमक स्वादानुसार, केले के पत्ते तीन। अब इस मज़ेदार डिश को बनाने का एक क्विक रिकैप। हरी सब्जी की Stuffing के लिए पैन में तेल गरम कर लें। जीरा और मटर डालकर थोड़ा तलें। उबली हुई पालक और हरा धनिया डालें। अब मैकरल फिश को नींबू और नमक से मैरिनेट करें। इसके बाद हरी सब्जी की Stuffing से मैकरल को भरें। केले के पत्ते में बांधें। पैन में तेल गरम कर लें। मछली को पैन में पकाएं। पुदीने की चटनी के साथ सर्व करें।